आदेश आदेश, जय श्री महाकाल। मैं Vikarath Nath भैरव कापालिक तंत्र में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों के सामने एक विलक्षण साधना लेके आया हूँ, परी साधना। परी साधना, परी होती क्या है, परी का लोक कहाँ है? परी का जो लोक है धरती से बेहद ही करीब माना गया है, ऐसा हमारे वेद कहते हैं, ऐसा हमारा पुराण कहता है। परी की साधना करने के लिए अमूमन कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला तो परी की साधना करने के बाद इंसान को किसी भी भोग वस्तु की कमी नहीं रहती। साधक को जो चाहिए वह सरलता से उपलब्ध हो जाता है। और परी जो होती है वह साधक का अपने एक हर एक कार्य करती है, मित्र के रूप में, बहन के रूप में, माता के रूप में आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। और यह साधना कब करनी चाहिए? किसी भी नौचंदी जुम्मेरात अथवा किसी भी शुक्रवार की रात्रि से यह साधना स्टार्ट करनी चाहिए। साधना स्टार्ट करने से पहले नहान, आपको स्नान करना है। स्नान करने के पहले आप आधे घंटे पहले क्या करिए कि उसमें 10 या 15 गुलाब के फूल डाल दीजिए। और जब आपको स्नान करना है उसी गुलाब के पानी वाले फूल से स्नान करिए। फिर इसके बाद स्नान ध्यान करने के बाद आपको खुशबूदार इत्र लगाना है, खुशबूदार इत्र लगाना है और खुशबूदार ही साबुन यूज करनी है, खुशबूदार ही धूप यूज करनी है। अब आपको क्या करना है, पश्चिम दिशा की ओर मुख करके करके तिली के तेल का चार बाती का दीपक होना चाहिए, दिशा आपकी पश्चिम होनी चाहिए और मध्यरात्रि मतलब 12 बजे से आपको इसका जाप करना है। आपको इसकी डेली 21 माला करनी है और 21 दिन तक ही करना है। आपको डेढ़ घंटे अपने आसन पर बैठना है। साधना जितनी सात्विक हो, जितनी सरल हो, हो उतना ही अच्छा है। साधना के सिद्धि का सबसे बड़ा लाभ यह है कि साधना जितनी ज़्यादा आपकी गुप्त रहेगी उतना ही आपको हितकर रहेगा, क्योंकि साधना एक ऐसी चीज़ है कि आप जब तक स्वयं नहीं सधोगे तो किसी भी चीज़ को आप बुला नहीं सकते हो। सबसे बड़ी होती है उसमें निष्ठा, आपका विश्वास, आप कितना उसके प्रति समर्पण हो। लाख भोग, लाख मेवा मिश्री मिठाई आप चढ़ा दो, पर अगर आपका शक्ति के प्रति समर्पण नहीं है, विश्वास नहीं है, तो चाहे आप कितनी भी साधना कर लो, आपको उसका फल प्राप्त नहीं होगा।
और साधना काल में कुछ चीज़ों का मैं बार बार बोलता हूँ, विशेषकर ध्यान रखना चाहिए। जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो कम बोलना चाहिए, सात्विक खाना खाना चाहिए, कम खाना चाहिए, नींद थोड़ी लेनी चाहिए और सारा दिन अपने शक्तियों के प्रति ध्यान केंद्रित करना चाहिए ताकि आप शक्ति से कनेक्ट हो सको। यकीन मानिए, यह साधना करने के बाद आपके सौ में सौ परसेंट काम, बहुत सारे काम आपके बनने लगेंगे। जैसे अमूमन आपको किसी व्यक्ति की जानकारी चाहिए, परी वह भी बताती है। कोई किसी का कार्य नहीं बन रहा है, परी वह भी कार्य करती है। कहीं से कोई वस्तु मंगवानी है, परी वह भी कार्य करती है। किसी को आकर्षण करना है, परी वह भी कार्य करती है। बहुत सारे परी कार्य करती है। अब आपको आसन या तो काले कम्बल का होना चाहिए या तो जा नमाज होनी चाहिए। अगर हिंदू भाई कर रहे हैं तो जाना काले कम्बल का होना चाहिए, अगर मुसलमान भाई लोग कर रहे हैं तो जा नमाज होनी चाहिए। दिशा इसमें आपकी पश्चिम होनी चाहिए। 21 माला आपको जाप करना है। और दूसरी सबसे बड़ी बात, जाप करने के बाद आप उसी जगह पे सो जाइए। जिस कमरे में आप साधना कर रहे हैं उस कमरे में आपके अलावा कोई प्रवेश ना करे जितने दिन तक आप साधना करें। और आगे भी मैं आपको एक से एक साधना लेकर आता रहूँगा। मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एवं शेयर करिए। आदेश, जय श्री महाकाल।